हे गाइस गुड मॉर्निंग पिछले क्लास में हमने क्वेश्चन नंबर बाईस तक पढ़ा था। आज हम तेईस से पढ़ेंगे। NCERT book exercise 4.2 topic integration तो स्टार्ट करते हैं। देखो, तेईस नंबर ये मेरा सवाल है और ये मेरा अठारह नंबर सवाल है, ठीक है? दोनों का हम कैसे ट्रिक से हल करेंगे, कैसे बेसिक से हल करेंगे, दोनों पे हम डिस्कशन करेंगे। पहले हम बेसिक से हल करते हैं, ठीक है? सबसे बड़ी बात सवाल है सर कि हम माने किसे? तो हम पिछले वीडियो पार्ट वन में बताए थे कि y उसी को माना जाता है जिसका डिफ्रेंशिएशन आने की संभावना हो। क्या आप root under one minus x square को आप वाई मान के डिफ्रेंशिएशन करोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या साइन इनवर्स एक्स आएगा? कभी नहीं आएगा। बट अगर हम साइन इनवर्स एक्स को y मानकर मैं इसे डिफ्रेंशिएट करूंगा तो क्या root under one minus x square नहीं आएगा? ऑफ कोर्स आएगा। तो हम क्या करते हैं, y बराबर साइन इनवर्स एक्स मान लेते हैं, ठीक है। Y का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा? आप कहोगे sir d by d x. Sine inverse का डिफ्रेंशिएशन वन बट्टा रूट अंडर क्या वन माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ वाला जो डी एक्स है यहाँ पे हम लिख सकते हैं क्या, क्योंकि यहाँ पे होना चाहिए d by d x, but d x को हम मन में रख लिए और साइन इनवर्स का डिफ्रेंशिएशन वन बटा root under one minus x square, यहाँ जो डी एक्स भागा में होगा वो कहाँ चला गया, गुना में। इसको हम समीकरण वन मान लेंगे, ठीक है बब्बू। और यहाँ पे लिखेंगे ये साइन का मतलब होता है समीकरण वन से, ठीक है। अब यहाँ से देखना, आपने साइन इनवर्स एक्स को क्या माना, वाई, वाई रख दो। डी एक्स है इसके पास, अपने पास भी डी एक्स है, इसके पास root under one minus x square नीचे में है, अपने पास भी root under one minus x square नीचे में है, और ऊपर तो वन फिक्स होता है ना, यानी वन बट्टा root under one minus x square d x, one बट्टा root under one minus x square d x, one बट्टा root under one minus x square d x, one बट्टा root under one minus x square d x, replacement क्या होगा, डी वाई। और आपको पता है ना नेहवा का integration, यहाँ पे वन है तो नेहवा का integration क्या होता है, नेहवा में एक जोड़ के जो चीज़ ऊपर वही चीज़ नीचे प्लस क्या चुस्ता, मतलब कांस्टेंट। अब यहाँ से हम लिख सकते हैं one by two for the value of y, y किसको आपने माना, साइन इनवर्स क्या एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी, ठीक है। बट अगर इस तरह का सवाल हो जिसको y मानने पर उसका डिफ्रेंशिएशन सेट हो, तो आप ऑब्जेक्टिव में ऐसे करना दोस्त, देखो ऑब्जेक्टिव में आप इस तरह से करना, क्या इसको अगर हम y मानेंगे, अगर मैं साइन इनवर्स एक्स को मैं y मानूं तो क्या ये डिफ्रेंसिएशन आएगा? आप कहोगे यस सर, तो कुछ नहीं। अब y का integration क्या होगा, वाई स्क्वायर बाई टू अब प्लस क्या सी, वाई का मान रख दो, आंसर हो जाएगा, ठीक है। या ये तो हुआ ऑब्जेक्टिव बनाने का तरीका, ठीक है, और ये हुआ आपका सब्जेक्टिव बनाने का तरीका। जैसे देखो इस सवाल को, अगर मैं कहूँ कि आप इसको आ, आप इसको हल करो ऑब्जेक्टिव के ऑब्जेक्टिव की तरह। तो आप सोचोगे, आप कहोगे सर ये टेन इनवर्स एक्स को अगर हम वाई मानते हैं तो टेन इनवर्स का differentiation one plus x square, मतलब टेन इनवर्स एक्स को वाई मानने पर सर मामला फिट है, मामला सेट है। इसका मतलब है ई, और यहाँ पे टेन इनवर्स एक्स को आप वाई मान रहे हो तो ई के पावर वाई, और ई के पावर वाई का integration होगा ई के पावर वाई, आप प्लस क्या सी, वाई का मान रख देंगे तो वाई का मान क्या होगा tan inverse x plus c. इस सवाल का क्या होगा, उत्तर होगा। एक तो मेथड ये है, और एक मेथड है कि आप लॉन्ग कर दो y बराबर टेन इनवर्स एक्स, फिर इसमें पुटिंग कर दो, बना दो, ठीक है। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे बनाना चाहते हो, ठीक है, ठीक है। आप कहोगे तो मैं लॉन्ग भी बना देता हूँ। देखो मैं लॉन्ग बना रहा हूँ, इसको मैं सबसे पहले समीकरण वन मान लूँगा, और टेन इनवर्स एक्स को मैं वाई मानता हूँ, वाई का differentiation d y d x tan inverse का वन बटा वन प्लस एक्स स्क्वायर। यहाँ पे जो हम डी एक्स लिखने वाले थे यहाँ लिख दिए। ये चिन्ह का मतलब होता है दोस्त समीकरण एक से, समीकरण एक को देखो ई है, टेन इनवर्स एक्स को आपने क्या माना वाई, यानी हो जाएगा ई के पावर वाई। अब देखो one plus x square d x, ठीक है, ऊपर में तो एक्स रहता ही रहता, ऊपर में तो एक्स रहता है, तो वन बटा one plus x square d x का मान, वन बटा one plus x square d x का मान, वन बटा one plus x square d x का मान कितना है डी वाई। और यहाँ से आप कहोगे ई के छत्ता वाली का integration क्या होता है, जाऊँ कहता हूँ प्लस क्या सी, तो यहाँ से ई वाई का मान कितना टेन इनवर्स एक्स। आप पे डिपेंड करता है दोस्त कि आप कैसे बनाना चाहते हो, ठीक है, आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखेंगे सर क्वेश्चन नंबर चौबीस, ये जो सवाल है इसको, इस सवाल को हम समीकरण वन मान लिए, ठीक है, आप समीकरण वन कहीं भी लिख सकते हो, इसको हम समीकरण वन मान लिए। जो हर है उस हर को हम वाई मान लिए। अब इसको डिफ्रेंशिएशन करना, बोलो वाई का डिफ्रेंशिएशन, आप कहोगे सर वाई का डिफ्रेंशिएशन होता है डी वाई डी एक्स, छः कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर, कॉस का डिफ्रेंशिएशन माइनस साइन होगा, प्लस फोर कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर होगा ना, साइन का differentiation cos. What one minute, आप यहाँ से देखना आपको क्या चाहिए ऊपर में, टू कॉस और थ्री साइन, मतलब कॉस के साथ कितना चाहिए टू, और साइन के साथ कितना चाहिए माइनस तीन। तो यहाँ से देखो इसको सेट करो, हमको फोर कॉस के साथ फोर नहीं चाहिए, मुझे कॉस के साथ सिर्फ टू चाहिए, और यहाँ पे कॉस के साथ फोर है, तो क्या करें हम टू कॉमन लेते हैं। अगर हम टू कॉमन लेंगे दोस्त तो यहाँ से हो जाएगा टू कॉस, आप कहोगे यस सर, और ये माइनस बचेगा और दो तिया के छः थ्री साइन एक्स। देखो अभी हमने कुछ नहीं किया है, इस टर्म को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं, अगर हम टू कॉमन लेंगे तो ये टू कॉमन लेंगे तो प्लस वाला को हम पहले लिख रहे हैं माइनस वाला को बाद में। अगर हम टू कॉमन लेंगे टू टू कट जाएगा, कितना बचेगा टू, और दो तिया के छः ये, और यहाँ पे जो हम डी एक्स लिखने वाले थे दोस्त वो डी एक्स यहाँ लिखेंगे। कोई एतराज? इसको समीकरण वन बोले हैं, तो यहाँ से अब हम लोग चलेंगे समीकरण वन से। आप बताना, बहुत कॉमन सेंस की बात है, Six six cos x plus four sine x को आपने क्या माना? तो आप कहोगे सर हमने माना है वाई। हर को आपने क्या माना? देखो नहीं दिख रहा, हर को, इस हर को आपने क्या माना? वाई। तो यहाँ पे देखो हमने वाई लिख दिया। अब देखो ऊपर में चाहिए two cos minus three sine d x का मान, यहाँ से देखो two cos three sine d x का मान दो नस कटा रहा है क्या, तो दो नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पे हमेशा एक लिखना है, जब नीचे वाई मानोगे तो ऊपर एक लिखना है, ठीक है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप पार्ट टू को देखिए प्लीज। ये दो गुना में कहाँ जाएगा, भागा में, तो यहाँ से हो गया आंसर हो गया। अब one by two constant constant कहाँ बाहर, वन बटा वाई का integration क्या लॉग वाई और प्लस क्या सी, तो यहाँ से क्या कहेंगे one by two into log y का मान कितना है, तो आप कहोगे six cos x plus four sine x plus c. अगर ठीक है आप इसको ट्रिक से भी हल कर सकते थे, ठीक है, बट आप पे डिपेंड, अभी आप में इतना फास्ट करने की कला नहीं आएगा, ठीक है, धीरे धीरे आप हर चीज़ को सीख जाओगे, ठीक है। नेक्स्ट देखो इस सवाल को देखो, वन बटा कॉस स्क्वायर है, वन माइनस टेन एक्स का होल स्क्वायर है। अब मुझे कहना है सबसे बड़ी बात, एक एक हम आपको कॉस स्क्वायर ऊपर जाके क्या बनेगा सेक स्क्वायर। सर आपने ऐसा क्यों किया? तो आज के बाद आप भी रट लो भाई कि जहाँ टेन हो ना वहाँ सेक स्क्वायर होना जरूरी है। आज के बाद आप भी इस बात को याद कर लो या रट लो या रट्टा मार लो, जो करना है कर लो, लेकिन हमेशा याद रखना कि जहाँ पे टेन हो वहाँ पे सेक स्क्वायर होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि टेन का डिफ्रेंसिएशन होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। इसी कॉस स्क्वायर ऊपर जाके सेक स्क्वायर बनेगा, क्योंकि कॉस स्क्वायर का उल्टा सेक स्क्वायर होता है। अब इसको हम मान लेते हैं समीकरण वन और हम बाई बराबर मानेंगे। अब देखना दोस्त यहाँ पे थोड़ा सा मैं घेर देता हूँ ताकि आपको कोई परेशानी नहीं हो। कॉस स्क्वायर ऊपर जाके सेक स्क्वायर हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्या किए वन माइनस टेन एक्स को हम वाई मान लेंगे। वाई का differentiation d by d x, one constant का differentiation zero, minus minus ten का डिफ्रेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स। अब देखो जीरो में सेक स्क्वायर घटाएंगे सेक स्क्वायर, यहाँ वाला जो डी एक्स यहाँ कर दिए। अब ये चिन्ह का मतलब आप समझते हैं, इस चिन्ह का मतलब समीकरण एक से। आपने हर वन माइनस टेन एक्स को क्या माना है दोस्त, वाई, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्त, वाई का स्क्वायर, ऊपर हमेशा एक लिखना, सेक स्क्वायर डी एक्स का मान, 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 यहाँ से देखना सेक स्क्वायर डी एक्स का मान कितना माइनस नस कटा रहा है, मतलब माइनस काम को बिगाड़ रहा है, तो माइनस किधर आ जाएगा नूनू, इधर आ जाएगा, तो क्या बच जाएगा माइनस डी वाई, और यहाँ से आपका आंसर कंप्लीट ना हो जाएगा। देखो ये माइनस कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर कर दो, देखो इजकल टू, देखो माइनस कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर, इसका पावर पॉजिटिव है ऊपर जाएगा, इसका पावर क्या होगा नेगेटिव। अभी हमने integration नहीं करा, अब करा integration, पावर वाला का integration पावर में जोड़ते हैं, माइनस दो में अगर हम प्लस वन करेंगे तो माइनस वन ही आएगा, इस बात को याद कर लो। जो चीज़ ऊपर वही चीज़ नीचे, ठीक है। ये माइनस माइनस कटेगा क्या, प्लस ही हो जाएगा। और वाई इनवर्स का मतलब होता है वन बट्टा वाई अब प्लस क्या सी, यहाँ पे वाई का मान रख देना, वाई का मान क्या होगा वन माइनस टेन एक्स, ठीक है। इस बात को आप समझा करो, अगर आपके पास कॉमन सेंस होता तो आप इस सवाल को ऐसे भी कर सकते थे ट्रिक द्वारा। देखो वन माइनस टेन को अगर हम वाई मानेंगे, वन माइनस टेन एक्स को अगर हम वाई मानेंगे तो क्या ये वाई का ऊपर अपकलन है, इसका मतलब मुझे करना है, इसका मतलब y माने तो वाई स्क्वायर का अपकलन करना, मतलब सिंपल सी बात है वन बटा वाई स्क्वायर का अपकलन करना है और इतना का अपकलन करके आंसर ले आना है, ठीक है। और मेरे अकॉर्डिंग आपको समझ में आया होगा। ये डायरेक्ट हम 36 नंबर क्वेश्चन डिस्कशन कर रहे हैं दोस्त, बीच वाला बनाना, अगर नहीं आपसे बने तो आप मुझे कमेंट करना, ठीक है। तो हम क्या माने, तो हम y बराबर मान लेते हैं। ऐसे तो ये बहुत ईजी है, ऐसे तो इसको हम ट्रिक से दो मिनट एक मिनट में हल कर सकते हैं क्योंकि इसका अपकलन है। चलो y मान लिए, और y का differentiation d by d x, x का डिफ्रेंशिएशन वन, लॉग का डिफ्रेंशिएशन वन बटा एक्स। अब हम आपसे एक बात पूछते हैं, ठीक है, सॉरी वन बटा एक्स, फिर से y मान लिए, y का differentiation d by d x और x का वन, लॉग का वन बटा एक्स। क्या दोस्त आप मुझे बताना इसका एलसीएम क्या होगा, x गुना होके क्या होगा, x, x s कटेगा वन बचेगा, और यहाँ वाला जो डी एक्स है क्या यहाँ हम लिख सकते हैं? आप कहोगे यस सर आराम से लिख सकते हैं। इसको हम समीकरण क्या मान लेंगे, इसको हम समीकरण वन मान लें। अब देखो समीकरण, ये चिन्ह का मतलब क्या है, समीकरण वन से, आप मुझे बताना x प्लस लॉग एक्स को आपने क्या माना y, फिर से x प्लस लॉग एक्स को आपने क्या माना y, तो यहाँ पे हो जाएगा वाई स्क्वायर, सिंपल सी बात है वाई स्क्वायर। ऊपर में x प्लस वन चाहिए, अपने पास x प्लस वन है ये है, नीचे में चाहिए, इसके नीचे में चाहिए x, अपने पास भी है ये है, इसके बगल में चाहिए dx, अपने पास भी है ये है, मतलब x प्लस वन बटा x dx का मान x प्लस वन बटा मतलब x plus one x d x का मान चाहिए, क्योंकि इसका जब हम मान रख दिए तो किसका मान x प्लस वन बटा x dx का मान, और यहाँ से देखो x plus one d x का मान क्या है डी वाई। आंसर में क्वेश्चन में कोई जान ही नहीं था दोस्त। अब यहाँ से कहेंगे y का डिफ्रेंसिएशन क्या, वाई क्यू बटा थ्री प्लस सी, वाई का मान रख देंगे, y का मान कितना है दोस्त, तो कहेंगे x प्लस लॉग एक्स का whole cube y three plus c. इस सवाल का उत्तर हो गया, y का मान रख दिए, कुछ नहीं किए। अगर आपके पास दिमाग होता तो आप ऐसे करते कि सर इस टर्म को अगर हम y मानेंगे तो ये वाई स्क्वायर होगा, और वाई स्क्वायर का ये अगर हम इस टर्म को y मानेंगे तो y का डिफ्रेंसिएशन है x प्लस वन बटा एक्स, इसका मतलब वाई स्क्वायर और वाई स्क्वायर का integration होगा वाई क्यूब बटा थ्री, वाई का मान रख देंगे, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये छोटा छोटा शॉर्ट करने का कला आप में होना चाहिए।
इस सवाल को समझना दोस्त, हम बताए थे कि y उसी को माना जाता है जिसका अवकलन आने की संभावना हो, और y थीटा को माना जाता है। जब थीटा जैसे साइन एक्स के जगह पे टेन एक्स आ जाए, टेन स्क्वायर आ जाए, मतलब थीटा जब बड़ा आ जाता है तो उस थीटा को y हम मान लेते हैं। देखो टेन इनवर्स एक्स स्क्वायर ये साइन के बगल में आया जो कि थीटा के जगह पे, इस थीटा को हम y मान लिए। अब y का differentiation d by d, tan inverse का डिफ्रेंशिएशन वन बट्टा वन प्लस एक्स स्क्वायर, फिर से टेन इनवर्स का वन बटा one plus x square, x square का मतलब एक्स के जगह पे एक्स के पावर फोर है, इसका स्क्वायर। टर्म आगे बढ़ेगा, यस सर, पावर एक्स के पावर फोर का पावर आगे पावर में घट के टर्म आगे कैसे बढ़ता है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप प्लीज़ मेरा डिफ्रेंशिएशन का वीडियो देखिए, उसमें हम बताए थे टर्म कब बढ़ता है कब नहीं बढ़ता है। जैसे इसमें दो फलन है, एक टेन इनवर्स है तो टेन इनवर्स का डिफ्रेंशिएशन वन बटा one plus x square, tan inverse खत्म, और यह एक्स के पावर फोर का पावर आगे पावर में घट के। अब एक बूझ बुझाते हैं दोस्त, डी बाई इसको एकदम सेटिंग करो, ठीक है, ऊपर में दम कर दो फोर एक्स क्यू को चढ़ा दो ऊपर, नीचे में इसको ऐसे लिखो वन प्लस चार पावर पावर से गुना चार दूनी का आठ, और यहाँ वाला जो डी एक्स है यहाँ पे लिखो, और इसको तो क्वेश्चन को समीकरण वन मानना है। अब देखो ये साइन है, टेन इनवर्स एक्स के पावर फोर को आपने क्या ना माना वाई, तो साइन के बगल में आ जाएगा वाई। यहाँ से देखना बहुत ही सिंपल सा सवाल, साइन, अब यहाँ से देखना टेन इनवर्स एक्स के पावर फोर को क्या माना वाई, यहाँ पे वाई आ जाएगा। अब देखो दोस्त, ऊपर में चाहिए एक्स क्यूब, नीचे में चाहिए वन प्लस एक्स के पावर आठ, अब बगल में चाहिए डी एक्स। फिर से ऊपर में चाहिए एक्स क्यूब, नीचे वन प्लस एक्स के पावर आठ, बगल में डी एक्स। यहाँ भी देखो ऊपर में एक्स क्यूब है ये है, वन प्लस एक्स के पावर आठ है ये है, बगल में डी एक्स है ये है, तो ये चार क्या नसकटा रहा है तो चार इधर आ जाएगा, मतलब उसका मान हो जाएगा डी वाई बटा फोर। अब मेरा आंसर हो गया वन बटा फोर, फोर क्या कांस्टेंट कांस्टेंट बाहर, तो क्या बचेगा साइन वाई, और आपको भी पता है साइन का डिफ्रेंशिएशन कॉस होता है, इसका मतलब साइन का integration क्या होगा माइनस कॉस एक्स, एक्स के जगह पे वाई प्लस सी। आप कुछ नहीं कीजिएगा दोस्त, आप वाई का मान कम से कम धर सकते हो ना यार, वाई का मान कितना टेन इनवर्स माइनस एक्स के पावर फोर, आप प्लीज़ यहाँ पे धर देना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर 7.2 का अगर कोई क्वेश्चन बड़ा है तो वो क्वेश्चन नंबर 33 है और क्वेश्चन नंबर 32 है, दोनों सेम सवाल है। मैं 33 समझाता हूँ फिर आप।